Hello friends, I am Ali from Ali Technical Institute. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आपने हमारी वीडियो पे क्लिक किया है तो ज़रूर आप परेशान हो, मोबाइल रिपेयरिंग फील्ड में अभी हो, प्रॉब्लम्स आपकी कुछ फेस कर रहे हो लेकिन वो आपकी सॉल्व आउट नहीं हो रही। चलिए टेंशन नहीं, हम हैं ना। देखो, इंडिया के अंदर पहला हमारा इंस्टीट्यूट है जो लाइव सपोर्ट Class देता है। तो पहले आप इस सपोर्ट Class को देखना और समझना कि इस तरीके की अगर सपोर्ट Class आपको मिलेगी तो आपके साथ कितनी हेल्प होगी। और हमारा कोर्स ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों अवेलेबल है। प्लस हमारी सारी की सारी क्लासेस की रिकॉर्डिंग्स मिलती हैं आपको, बैकअप सपोर्ट मिलता है और लाइफ टाइम सपोर्ट होता है। तो इसमें आपको बेसिक से लेके एडवांस तक हर एक चीज़ को प्रॉपर डीप लेवल पर समझाया जाता है। और हमारा फोकस मेनली किस पे रहता है, चलो आपको बता देते हैं। हमारा फोकस मेनली हमेशा रहता है डेड सेक्शन, Network Section और ट्रबल शूटिंग प्रोसेस। हम किसी को भी ट्रबल शूटिंग प्रोसेस का पूरा फंडामेंटल्स एक्सप्लेन करते हैं। चलिए देखिए अभी आप हमारी सपोर्ट Class और समझिएगा कि किस लेवल पर हम आप लोगों की सपोर्ट करते हैं। वन बाय वन अपनी अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर करो।
आगे वीवो Y50 graphics का प्रॉब्लम आया था,
ठीक है,
जिसके अंदर आगे हमने फॉल्ट ढूंढ लिया है, उसके आगे क्या करना है इसका समझ में नहीं आ रहा है। जो फॉल्ट जो है,
क्या प्रॉब्लम है अभी मुझे पूरा पूरा बताओ स्टार्टिंग से, ताकि और लोगों को भी पता चले आपने क्या प्रॉब्लम आपके पास आया, आपने प्रोफेशनली उसको रिपेयर किया है नहीं। देखो, हम ये चाहते हैं रिपेयर तो आप पहले से कर रहे थे, लेकिन अभी आप जो रिपेयर करोगे ना वो प्रोफेशनली रिपेयर करो, ये चाहते हैं। बताओ।
हाँ, जिसके अंदर है ना, हम सारे मेपी का लाइन का GR लिया, सब सही आ रहा है। 400, 472, 473 ऐसा आ रहा है पूरा मेपी का GR।
ठीक है,
और VSP VSN पे आके +6 -6 आ रहा है।
ठीक है,
उसके बाद आगे LCD VI वो 1.8 बन रहा है, टीयरिंग FX 1.8 बन रहा है,
ठीक है।
और SCL SDA 1.8 बन रहा है।
जब VSP VSN बन गया तो SCL SDA को चेक करने की जरूरत नहीं है।
इसमें हमारे
ठीक है, आगे बताओ।
सर क्या बोले, मैं समझा नहीं।
VSP VSN अगर बन गया, ठीक है, तो SDA और SCL को चेक करने की जरूरत नहीं।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है सर।
हाँ, आगे बताओ।
उसके बाद हमने वो रिसेट एन को चेक, रीसेट लाइन को चेक किया, उसके अंदर GR 500 आ रहा है, लेकिन हमारा Voltage 1.8 नहीं बन रहा है, 0.2 Voltage बन रहा है।
0.2 Voltage बन रहा है, 1.8 प्रॉपर नहीं बन रहा।
हाँ हाँ, 1.8 नहीं बन रहा है प्रॉपर।
ठीक है। अच्छा एक और चीज ये बताओ, हाँ
और उसके, हाँ सर।
उसका GR कितना आ रहा है? और एक्चुअल में अभी आपको उसमें ग्राफिक्स बिल्कुल भी नहीं दिख रहा या कुछ ग्राफिक्स आता है चला जाता है?
नहीं सर, नहीं बिल्कुल ही नहीं आ रहा है, ना ग्राफिक्स आ रहा है ना लाइट आ रहा है।
नहीं ग्राफिक्स आ रहा है और ना लाइट आ रहा है। ठीक है, कौन सा मॉडल है?
हाँ, दोनों में कुछ भी नहीं आ रहा है। Vivo Y50, Y30, Y30 Vivo.
model कौन सा? Y30। देखो आप चाहो तो इसकी रीसेट लाइन को, सुनो सुनो, आप चाहो तो इसकी रीसेट लाइन को बाईपास कर सकते हो।
जिसके अंदर है ना, जिसके सर उसका आइडिया नहीं है सर, बाईपास करने का।
बात को समझो, आइडिया नहीं है, आइडिया हम देते हैं, पूरा बाईपास करो। एक वीडियो मैं आपको शेयर करता हूँ जस्ट अभी,
हाँ ठीक है। हाँ ठीक है सर।
ठीक है, जस्ट अभी मैं आपको ग्रुप में शेयर करता हूँ वो वीडियो।
हाँ ठीक है सर। ठीक है सर।
इस तरीके से रीसेट सिग्नल को बाईपास कैसे करना है वो आपको पता चल जाए।
हाँ ठीक है सर।
हाँ LCD
और जो है ना, इसके अंदर रीसेट लाइन नहीं बन रही है तो लास्ट में फाइनल स्टेप हमारे आउटर कैप है, जो फ्लाई कैप है, BST cap है, उसमें भी थोड़ा अबनॉर्मल लगा मेरे को।
चेक करो, आप सपोर्ट क्लास ग्रुप में हो,
हाँ हाँ, सपोर्ट Class में ग्रुप में हो जाए।
हाँ जाके चेक करो, मैंने वीडियो दे दी है। सेम इसी तरीके से दो दो कंपोनेंट के थ्रू आप इसको बाईपास कर सकते हो, ठीक है, इजीली।
हाँ आ गया सर, आ गया।
ओके, और कोई बताओ अपना प्रॉब्लम।
सर जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, बोलो।
सर जी मेरे पास एक फ़ोन है, ये वीवो Y21। तो इसमें प्रॉब्लम ये है, चार्जिंग बंद में तो शो कर रहा है, ऑन में शो नहीं कर रहा है।
ऑफ में शो कर रहा है, ऑन में नहीं कर रहा।
जी।
CPU कौन सा लगा?
मैंने इसमें काम किया है, उसकी बैटरी चेंज करके देख ली, सब बोर्ड, मिडल प्लेट और जो बी बस की जो लाइन है, MID की लाइन, बूट कैप पे Voltage बन रहा है,
ठीक है,
और इसकी पावर भी चेंज कर दी।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब ये बताओ ये फोन कौन सा है, CPU वगैरह क्या है?
वीवो MTK sir जी, वीवो Y21 MTK।
MTK। तो MTK का तो आपको पता भी होना चाहिए फिर। इसमें VCDT की लाइन होती है, voltage for charging detection.
तो ऑन में चालू नहीं हो रहा सर जी, शो नहीं कर रहा ऑन में।
Voltage for charging detection 0.5 voltage से ये चेक करें आपने।
तो इसका स्कीमेटिक नहीं है सर जी।
स्कीमेटिक नहीं है इसका, इस बिना स्कीमेटिक से हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। फोन बताओ इसके अंदर, फोन मत बताओ
बताइए सर जी, ये किसी टेक्नीशियन का फ़ोन है, ये बहुत दिनों से डला हुआ है।
आप, ये बताओ कि आपके पास इसकी कौन सी IC है अभी इस टाइम पे इसके अंदर power IC?
Power IC 6357 CRB।
6357 CRV का तो बिल्कुल इजी है। T11 पे जाकर चेक कर लो इसको।
जी बताइए। P11 पे।
हाँ, T11 का जो पिन से कनेक्टेड रहते हैं दो रजिस्टर, इसका बिटमैप है या नहीं है?
जी। बिटमेट भी नहीं है सर जी इसका।
तो बिटमैप भी नहीं है, फिर आपको एक अंदाजा लगाना पड़ेगा। एक सेकेंड।
वो मैं इसकी पावर आईसी का किसी और आईसी का वो बिटमेट निकाल लेता हूँ, सेम 6357 CRB का।
ना,
हाँ, VCDT और सेम उसी तरीके से VCDT को चेक करो, ठीक है।
नाइन नाइन।
BCGT।
हाँ, वो एक रजिस्टर लगा होता है, देखो मैं समझाता हूँ और मैं देख लेता हूँ आज कितना, देखो आप काफी मेहनत करते हो वैसे भी, तो आपको ये लाइन को फाइंड आउट करना है।
जी जी
कभी भी अगर मीडियाटेक में इस तरीके का इशू आता है कि आपको उसमें डिटेक्शन से रिलेटेड प्रॉब्लम मिले, तो डिटेक्शन जो एक लाइन होती है उसमें VCDT voltage for charging detection का कभी कभी Voltage मिसिंग होता है।
जी जी जी
एक Voltage डिवाइडर सर्किट लगा होता है, उसके थ्रू वो Voltage जाता है, ठीक है।
जी
जाकर चेक करो VCDT, और ये मीडियाटेक 6357 CRV में मिल जाएगी। IC pad counting तो आती है,
जी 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 कर लूंगा।
हाँ, आसानी से फाइंड आउट कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है।
किस नंबर पिन पे बताया था सर जी आपने? T11।
आप किसी भी स्कीमेटिक को खोल लो, आप देख लो उसमें जाके VCDT कहाँ जाता है, पावर आईसी में जाएगा, मेन पावर में, ठीक है।
ओके। जी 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 जी। ठीक है, मैं इसको डन करके जरूर ग्रुप में डालता हूँ सर जी।
हाँ हाँ, करो करो, नहीं होगा तो बताते हैं। और कोई बताओ अपना प्रॉब्लम।
सर हम विनय कुमार।
बोलो विनय कुमार जी, बताइए
जी बोल रहे हैं कि 9A जो फोन है उसमें डिस्प्ले झिलझिलाता है। हमने सीपीयू रिवॉल्व कर लिया, रैम को भी रिवॉल्व करके चेक कर लिया, रैम को भी चेंज कर लिया और कनेक्टर भी लगा दिया, फोल्डर भी चेंज कर लिया, टेबल भी, वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता।
क्या प्रॉब्लम है?
डिस्प्ले जैसे कि 9A ठीक है, उसके बाद में 10 मिनट बाद झिलझिलाने लगता है।
जलजलाने लगता है 10 मिनट के बाद।
जी जी।
क्या क्या काम किया दोबारा बताओ।
सीपीयू को भी रिवॉल्व कर लिया, रैम को भी रिवॉल्व करके चेक कर लिया, रैम भी चेंज कर दिया, कनेक्टर भी चेंज कर दिया, फोल्डर भी चेंज कर दिया, सेम कंडीशन है।
ठीक है, रैम चेंज किया, कनेक्टर चेंज किया, फोल्डर चेंज किया, स्टोरेज आईसी में कोई काम?
जी जी। सीपीयू भी रिवॉल्व।
स्टोरेज आईसी में कोई काम?
नहीं सर, एमएमसी में कोई काम नहीं किया है।
ठीक है। अच्छा ये बताओ मुझे कि वो एक परफेक्ट टाइम पे आके जलजला जो उसमें प्रॉब्लम आती है परफेक्ट टाइम पे होती है या फिर कुछ ऊपर नीचे हो जाता है कभी टाइम?
नहीं नहीं, टाइम कोई कभी कभी चलता है, कभी कभी 10 मिनट बाद झिलझिलाने लगता है।
मतलब कोई प्रॉपर टाइम नहीं है कि 10 मिनट बाद होगा या 12 मिनट बाद?
हाँ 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 हाँ।
ठीक है, आप एक काम करना,
जी
Redmi 9 है,
जी।
एक सेकेंड, Redmi 9A, स्कीमेटिक
होने को नहीं। अब कोई कोई सेट भी सर होता है, सीपीयू रिवॉल्व करने से कोई कोई सेट हो जाता है।
वही तो तुक्के वाला काम तो नहीं करना ना हमने।
जी जी जी।
हेलो।
आज तक हम वही काम करते आए हैं जो तुक्के से हो जाए, अभी फिर भी वही काम होगा तो फिर क्या फायदा हुआ।
जी
अभी आप एक इंस्टीट्यूट को ऑलरेडी ज्वाइन भी कर चुके हो, आपको पता है, आपको यहाँ पर हम लाइव सपोर्ट दे रहे हैं।
जी। जी जी जी
देखो इसमें मैं आपको कुछ ट्रैक समझाऊंगा।
जी
पहली चीज, आपको सॉफ्टवेयर तो करना ही करना है, लेकिन इसका सीपीयू से क्या कनेक्शन होता है ये चीज भी मैं आपको बताऊं।
जी। अच्छा। जी
हेलो।
जी सर।
वेट करो वेट करो वेट करो।
ओके।
देखो ये एक एलसीडी एनटीसी की लाइन मिलेगी आपको देखने को।
जी
इस लाइन पे 1.8 Voltage आना चाहिए।
जी सर।
हाँ, अब एक और चीज है, इस लाइन में कितने कंपोनेंट लगे हैं वो देख लेते हैं।
जी
हाँ, नेक्स्ट करते हैं, फिर नेक्स्ट करेंगे। ये लाइन यहां से निकलकर डायरेक्टली जा रही है हमारी, एक 1.8 Voltage लगा हुआ है और इसके बीच में एक रजिस्टर लगा हुआ है 390 किलो, ठीक है, 390 किलोम्स का ये रजिस्टर है, इसको जाकर एक बार चेक करो, ठीक है।
जी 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 जी
हाँ, अगर ये रजिस्टर की वैल्यू भी अप डाउन हो गई होगी तो भी हमारे फोन में सेम इसी तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, क्योंकि वो कुछ टाइम तक चलेगा, फिर वो उसको एक NTC, वैसे तो इसमें एक तरीके का निगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट, एक थर्मल एरर आना चाहिए, लेकिन इसका कनेक्शन CPU से है हमारा, ठीक है।
जी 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 जी
तो इसका रीजन पहला ये भी हो सकता है, ये चेक करना है आपको। दूसरा, अभी हमने इसका बिटमैप नहीं खोला, बस LCD खोल रहे हैं।
जी।
एक ये 1.8 Voltage है, इसका GR जरूर चेक कर लेना और DC में लगाकर चेक कर लेना, ऑटो एम्पियर कंजक्शन तो नहीं है फोन में। चेक किया या नहीं?
नहीं सर। जी सर, ऑटो एम्पियर कुछ भी नहीं है।
ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये एक LCD के लिए VIO 1.8 निकल रहा है, नेक्स्ट करते हैं। MIPI next, next, 1.8 enable, next. MIPI के देखो ये सारे के सारे EMI filters लगे हुए हैं, आपको अच्छे से जाकर चेक करना है कि ज्यादा GR का डिफरेंट नहीं होना चाहिए इनके बीच में। जब ज्यादा GR का डिफरेंट होगा ना इनके बीच में, तब ये प्रॉब्लम हमें बहुत ज्यादा कंडीशन में देखने को मिलेगी।
जी
GR का डिफरेंस नहीं होना चाहिए। ये जो MIPI के ट्रैक्स हैं इनके बीच में हमें GR का डिफरेंस नहीं मिलना चाहिए, इस चीज का ध्यान।
जी। MIPI sir.
हाँ
ये सर जितना सर लिखा हुआ उतना पे
हाँ, 10 ट्रैक होते हैं इसके। MIPI कभी चेक नहीं किया क्या?
ये है सर।
हाँ, तो इसका GR मतलब 10 की 10 लाइन का लगभग लगभग सेम होना चाहिए।
हम्म।
अगर किसी भी एक लाइन का अप डाउन है ज्यादा, 10 20 50 का तो चलेगा, लेकिन ज्यादा अप डाउन है तो वो नहीं चलेगा।
ठीक ठीक। जी जी ठीक है सर।
हाँ, एक बार इसकी चेकिंग करके मुझे बताओ। अगर ये नहीं होता तो आपको एक बार फ्लैश करनी होगी।
ठीक ठीक है सर।
हाँ, लेकिन पहले हार्डवेयर, क्योंकि ये फ्लैशिंग तरफ जा नहीं रही है प्रॉब्लम।
जी सर, हार्डवेयर का प्रॉब्लम है। हम भी कभी कभी सीपीयू से हो जाता है, रिबॉल किया सीपीयू तो हो जाता है।
हाँ, वो CPU से आपका कब किस कंडीशन में होता है, जब रिसेट या टी में प्रॉब्लम होती है। रिसेट टी आपकी दोनों ओके, ठीक है।
जी जी।
चेक किया आपने रिसेट और टी को?
सर नाम तो सर मालूम नहीं चलता है, हार्डवेयर ऐसे ऐसे खोलते हैं और उसके बाद में जो ट्रैक आता है वैसे ही हम चेक कर लेते हैं।
आपने अभी इससे पहले एक ग्राफिक्स का प्रॉब्लम सॉल्व किया था, वो कैसे किया?
और सर आपका एक वीडियो था ग्राफिक वाला, और ग्राफिक आईसी को निकाले और निकालने के बाद में सर उसमें VPH check किए, VPH बन रहा था। उसके बाद में एक लाइन मिसिंग था सर 1.8 का,
हाँ
हम उसको 1.8 दे दिए और आईसी डाले सर आ गया।
ठीक है। इसी तरीके से आप,
4 वोल्ट है सर, 4 Voltage सर आता था 1.8 का।
हाँ, अब इसी तरीके से आपको क्या करना है, आपको जाना है एप्लीकेशन के अंदर।
जी
एप्लीकेशन के अंदर आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगी ग्राफिक सेक्शन की, और वहां से जाके ग्राफिक्स आईसी ग्राफिक सेक्शन को देखो, उसमें टीई, आईडी और रिसेट इनके बारे में पूरा डिटेल के अंदर बताया गया कैसे चेक करना है, कितना Voltage आना है, क्या हो।
जी जी सर, देखते हैं सर। जी
ठीक है, अब लाइन के नाम सुनो।
ठीक ठीक है।
रिसेट, रिसेट पे 1.8 Voltage आता है और टीई और उस पे भी 1.8 Voltage आता है। सही है?
जी जी सर लिख रहे हैं।
हाँ, लिख करके रख लिया करो ये सारी चीजें। हाँ,
और सर आईटेल A60 है, उसमें सर 0.8 से लेकर 3.7 वो सर बांधता नहीं है, वो चार्जिंग एरर का प्रॉब्लम है। हम उसका हार्डवेयर भी खोल कर रखे अभी लैपटॉप पे, लेकिन यही सर समझ में नहीं आता है। देखिए सर, यहाँ पे ये सिग्नल निकला और यहाँ पे गया है, यहीं पे सर नहीं आता है।
की बैटरी
अब यहाँ पे कितना Voltage आना चाहिए सर ये हमको मालूम नहीं चला।
0.6 से लेके 0.6 से लेके 3.0 Voltage तक।
जी अब यहाँ पे कितना Voltage आना चाहिए ये सर पावर आईसी से निकल रहा है। बैट बैट
0.6 वोल्ट से लेकर, सुनो, 0.6 वोल्ट से लेकर 3.3 Voltage तक, 0.6 से 3.3।
जी, इसमें सर हम पावर आईसी भी चेंज कर दिए, इसका सेम ही कंडीशन है,
हाँ, कोई Voltage नहीं बन रहा,
फिर भी Voltage सर नहीं बन रहा है।
Voltage नहीं बन रहा बिल्कुल भी।
नहीं बन रहा है सर।
कौन सी आईसी है? मीडियाटेक?
नहीं सर, मीडिया टेक नहीं है,
फिर
स्पेक्ट्रम शायद है। रुकिए सर, हम खोलते, स्पेक्ट्रम है सर।
स्पेक्ट्रम है? स्पेक्ट्रम में नहीं बनेगा फिर, अगर स्पेक्ट्रम है तो।
हेलो।
वेट करो,
जी सर,
स्पेक्ट्रम
SPRD है सर, SPRD है।
में नहीं बनेगा। आपको एक काम करना होगा, जो इसके रजिस्टर लगे हुए हैं,
जी जी
इस रजिस्टर के इस साइड Voltage चेक करो, जिधर भी रजिस्टर का कनेक्शन जा रहा है,
जी
ये वाली साइड जो जिधर आपका माउस रखा हुआ है करंट टाइम पे, यहां से, हाँ यहां से लेकर आपको कनेक्टिविटी लेनी है पावर आईसी तक, पावर आईसी के पैड पे, ठीक है।
जी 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 जी
और इस रजिस्टर के दूसरे साइड से कनेक्टिविटी लेनी है आपको बैटरी कनेक्टर तक।
जी
सही है?
जी
कर पाओगे?
जी सर, लेकिन ये सर पूरा कंटिन्यूटी ठीक है, बी पा रहा है, लेकिन ये वाला जो हम पावर ऐसे उठाए हैं और यहाँ से यहाँ कंटिन्यूटी नहीं चेक किए,
हाँ, नहीं है।
चेक नहीं किए सर। हम खाली पावर ऐसे चेंज कर दिए और नहीं Voltage बना तो।
देखो, चेंज करना सॉल्यूशन होता ही नहीं है, हमें स्टेप बाय स्टेप काम करना चाहिए और स्टेप बाय स्टेप चेकिंग करनी चाहिए। इसकी चेकिंग करो,
तो सर ये पावर ऐसे से यहाँ पे कितना Voltage आता है?
पहले यहाँ पर कंटिन्यूटी लो, अगर यहाँ पर आएगा तो 0.6 से लेके 3.3 Voltage तक आएगा।
ठीक है,
पावर ऐसी कितना देगा यहाँ पे?
0.6 वोल्ट से लेकर 3.3 वोल्टेज।
अच्छा,
हाँ सही है।
ठीक है सर।
हाँ चेक करो और इसको बताओ, इसको देखो जब चेक करा करो ना तो आप पैड टू पैड कनेक्टिविटी जरूर चेक किया करो इस कंडीशन में।
ठीक ठीक है सर।
ओके हाँ भैया, और कोई बताओ अपना प्रॉब्लम।
हेलो।
एक सेकंड और जी रुक जाओ, बोलो संदेश जी।
हेलो।
हाँ बताओ।
ये सर Redmi 9A phone आया था हमारे पास, तो उसमें सीपीयू शॉर्ट था, इसका 1.8 लाइन भी शॉर्ट था और USB 3.0 की लाइन होती PMU वाली, वो भी शॉर्ट था।
ठीक है।
तो मैंने सीपीयू निकाला। इस कंडीशन में कई फोन मैं रिपेयर कर चुका हूँ 9A। उसके सीपीयू निकाला, सीपीयू निकालने के बाद मैंने सीपीयू उसका चेंज किया, लेकिन रीडिंग 88 या 68 तक जाने के बाद 00 हो जा रहा है। सॉफ्टवेयर करके देखा, एमएमसी को भी देखा, पूरा चेक करके चेंज भी किया एमएमसी, और पोर्ट भी बना रहा, फ्लैशिंग भी डन हो रही है।
अच्छा ये बताओ, पोर्ट भी बना रहा है और फ्लैशिंग भी हो रही है।
हाँ।
अच्छा,
क्या सर सीपीयू का लफड़ा होता है, सीपीयू मैच नहीं करता है कभी कभी क्या?
आपने सीपीयू कौन से वर्जन उसका मैच किया था या नहीं किया था?
उसमें लगा था सीबी, हमने लगाया है WB।
बहुत बढ़िया, फिर तो चलना चाहिए, फिर तो उसमें 5G network आने चाहिए। अरे आपने तो नंबर ही डिफरेंट कर दिया तो फिर तो डाटा शीट तो उसकी मैच होगी नहीं ना। मान लो आपका B1 से निकल रहा है रीसेट का सिग्नल, और आपके वाले में जो आपने उसमें लगाया उसका T1 से निकल रहा है।
सर फिर से बोल दीजिए, आवाज नहीं आ रही थी, फिर से बोल दीजिए क्या बता रहे हो।
देखो आपने नंबर अलग कर दिया, ठीक है।
अच्छा अच्छा। हाँ।
आप मान के चलो आपका जो 6357 जो MT67 वाला है जो आपका पहले लगा था, उससे रीसेट का सिग्नल आपका T1 से निकल रहा था, दूसरे वाले में T11 से निकल रहा है, तो वो कैसे काम करेगा?
जी जी जी।
उसका सेम एग्जैक्ट सीपीयू लगाओ, नेम और नंबर दोनों मैच करने चाहिए, ऐसे तो आप बेवजह की मेहनत कर रहे हो फिर।
अच्छा अच्छा अच्छा।
ठीक है।
अच्छा अच्छा।
हाँ और कोई?
और सर वो हमने आपको पहले बताया था जो सीपीयू उसमें हीट हो रहा है, मतलब सीपीयू हीट हो रहा है हल्का हल्का, धीरे धीरे हीट होने के बाद करीब 15-20 मिनट मैंने यूट्यूब वाईफाई से एक नेट चलाया, उसको यूट्यूब चला 15 मिनट तक। उसके बाद में जब वो अपने आप फिर रिस्टार्ट हो जाता है, वो भी सेट रखा है, उसका सीपीयू हीट होता है धीरे धीरे।
सीपीयू आप एक काम करो, उस फोन में ना पूरे मदरबोर्ड में रोजन लगा दो, सारी शील्ड हटा के, ठीक है।
सारा सब लगाया है, आपने बोला था।
हाँ अच्छा बोला था, पूरे मदरबोर्ड में रोजन लगाने के बाद सिर्फ सीपीयू हीट हो रहा है या और भी कोई पार्ट?
हाँ तभी। जी हाँ।
ओनली सीपीयू।
सीपीयू हीट हो रहा है तो सीपीयू को एक बार रिवॉल्व करके डाल लो, अगर फिर भी काम नहीं चलता तो सीपीयू को चेंज करना पड़ेगा।
हाँ। अच्छा अच्छा।
हाँ
सर ये सैमसंग का फोन है, सैमसंग A52, इसमें ये मतलब रिस्टार्ट हो रहा था फोन ये वाला, तो मैंने इसको सीपीयू रिवॉल्व किया।
ठीक है,
उसके बाद में कस्टमर ने कहा भाई इसमें नेटवर्क नहीं आ रहा, तो हमने एक बार हमने कहा रखो फोन, हमने रखा आधा एक घंटा, उसके बाद मैंने सिम डाला, सिम डालने के बाद थोड़ी देर बाद एक बार मतलब नेटवर्क आ गए पूरा, एयरटेल वोल्टी वोल्टी सब आ गया। उसके बाद में फिर से नहीं आ रहा है नेटवर्क, एक बार आया चला गया, उसके बाद नहीं आया नेटवर्क।
सीपीयू प्रॉपर फिर दोबारा से रिवॉल्व करना पड़ सकता है आपको, क्योंकि आपका नेटवर्क तो आया, इसका मतलब आपके फोन में तो Network Section को छेड़ने की ज़्यादा ज़रूरत है ही नहीं।
हाँ हाँ
काम आपने कहाँ किया है? काम किया आपने सीपीयू पे, ठीक है, तो सीपीयू पे ही आपको दोबारा काम करना पड़ेगा।
जी।
अगर उसके बाद भी नेटवर्क नहीं आते, उससे पहले आप Network Section के जो डुप्लेक्सर्स होते हैं, जो फिल्टर्स होते हैं, उन फिल्टर्स पे एक बार हीट दे के देख लो, आपका ठीक हो जाएगा। कि इसमें आपका किसी चीज को चेंज करने की जरूरत नहीं। ठीक
सर कभी कभी ये पीसीबी जो सब बोर्ड होता है इससे भी प्रॉब्लम आ जाती है, हमने कई फोन ऐसे सही किए सैमसंग में।
है, तो तब आती है ना जब नेटवर्क ही नहीं आते। नेटवर्क तो आपके आ रहे हैं, ठीक।
नहीं अब नहीं आ रहे, मतलब एक ही बार आया था सीपीयू रिवॉल्व करने के बाद।
देखो ये जो बेसिक है आपका, जैसे कि मान लो सब बोर्ड हो गया, ठीक है, सब बोर्ड हो गया, नेटवर्क एंटीना हो गया, इसको तो आप चेक करो, ये तो आपका पहला काम है।
हाँ हाँ हाँ।
जो एडवांस चीज है वो मैं आपको बताता हूँ, सीपीयू तरफ जाना पड़ेगा। ये जो बेसिक है ये आप खुद से कर लिया करो।
नहीं ये तो सर कस्टमर ने बोला था पहले, कह रहा भाई मेरा ये चल रहा था, उसका ये था लफड़ा, उसका जैक था जो डिस्प्ले वाला वो टूटा था, उसके वजह से वो कह रहा था कि कभी कभी ये सही चलने लगता है। और उसके बाद में मतलब क्या होता था, उसके बाद में जब हमने देखा माइक्रोस्कोप से देखा उसका जैक टूटा, बिल्कुल मतलब टूट गया था। हमने कहा चलो नया लगा दें, फिर नया लगा दिया, वो समस्या तो सॉल्व हो गई। कभी कभी लाइनिंग ऐसी बन जा रही थी। और उसके बाद में जब मैंने सीपीयू जो रिस्टार्ट भी हो जाता था फोन, तो मैंने सीपीयू को रिवॉल्व किया। सीपीयू रिवॉल्व करने के बाद ये हो गया, एक बार ओनली नेटवर्क आया, बढ़िया आ गया नेटवर्क। फिर मैंने कहा चलो सिम एक बार रिस्टार्ट करके देखते हैं, फिर तो नहीं अब जाता है।
तो देखो सब बोर्ड को चेंज करके देख लो आप, अगर आपको लगता है, पहला काम होता है आई डायग्नोस का, सब बोर्ड को चेंज करके देखो, अगर सब बोर्ड से नहीं होता तो आप इसका नेटवर्क एंटीना को चेक करो, नेटवर्क एंटीना भी ठीक है तो एक बार उस Network Section में हीट दे दो, क्योंकि आपका ज्यादा बड़ा कोई इशू नहीं है।
अच्छा
और अगर फिर भी नहीं होता तो आपने जो सीपीयू रिवॉल्व किया उसको दोबारा से रिवॉल्व करो, ठीक है।
अच्छा, पहले ही केस हुआ सर ऐसा हमसे। <laughs>
कोई नहीं, होता है, ऐसा थोड़ी ना है कि पहला केस।
अच्छा इसका सीपीयू कोड ये रखा है हमारे पास, तो इसका 9A वाला का जो ऑन नहीं हुआ फोन अभी सीपीयू चेंज किया, इसमें यही लिखा है MT 63 6762 लगा है।
हाँ।
हाँ और इसका कोड नंबर है CB मतलब लिखा है आगे BTTRR 608 CB।
हम्म।
तो आपका नंबर अलग है ना,
हाँ, और इससे, हाँ सर इसी नंबर का एक और हमारे पास सीपीयू रखा था सीबी वाला, वो भी लगाया तब नहीं ऑन हुआ। हमें लगा कि ये सीपीयू का लफड़ा है।
सेम नंबर के नीचे एक वर्जन लिखा होता है।
अच्छा अच्छा सर, ये वर्जन कहाँ है, कैसे पता करें उनका?
हाँ, वर्जन करोगे आप डे 4 की Class में जाओ, 15 अप्रैल 2024 वाले में डे 4 की Class में जाओ, उसमें पता चलेगा, ठीक है।
अच्छा ओके सर।
हाँ, Class देखो, सॉल्यूशन से मतलब मत रखो, सपोर्ट बंद कर दी जाएगी।
ठीक। नहीं सर,
ये जितनी भी क्लासेस करा रखी हैं तो उसका मतलब ये मत समझो कि सपोर्ट Class डेली चल रही है।
वो तो हम।
मैं ये चाहता हूँ आप सेल्फ डिपेंडेंट हो जाओ, खुद से काम करने लगो। वर्जन, आईसी पैड काउंटिंग क्या होती है, एक प्रोफेशनल लेवल पर क्या ट्रबल शूटिंग प्रोसेस है, वो अपना देखो एप्लीकेशन में जाके। एप्लीकेशन दिया गया है तो आप लोगों को आपकी हेल्प के लिए दिया गया है।
अच्छा सर।
हाँ, अगर देखो ये जो छोटी छोटी चीजें हैं ये आप अगर खुद से नहीं कर सकते, यहाँ पर सिर्फ आप उसके लिए बैठे हो, जब आप सारे अपने हथकंडे अपना लोगे सही लेवल पे, उसके बाद आपका कोई नहीं बनता, फिर हम बनवाएंगे। अगर आप छोटे मोटे काम लेके आईसी का वर्जन क्या होता है, वर्जन हम ऑलरेडी बड़ा डिटेल में बता चुके हैं, तो इस चीज पे देखो, ध्यान दो। और कोई बताओ अपना प्रॉब्लम।
Hello sir.
हाँ जी विपुल जी बोलो।
तो मेरे पास रेडमी नोट 9 फोन आया हुआ है।
हाँ
तो वो रिस्टार्ट हो रहा था फोन।
ठीक है,
तो उसमें मैंने 4GB के पास एक रजिस्टर रहता है, अरे, तो मैंने रिमूव किया तो फोन ऑन हो गया।
रजिस्टर रिमूव किया, कैपेसिटर,
थर्मिस्टर थर्मिस्टर रहता है, थर्मिस्टर को रिमूव किया तो फोन ऑन हो गया।
सॉरी। आगे।
तो 2 दिन तक तक फोन चला, फिर से वो फोन रिस्टार्ट हो रहा है।
तो फिर अगर वो रिस्टार्ट हो रहा है, आपने क्या किया इसमें फिर दोबारा?
दोबारा मैंने सर उसको नया सोचा कि दूसरे मदरबोर्ड में से फिर से थर्मिस्टर को लगाया और चेक किया, फिर भी वो सेम कंडीशन पे ही है।
ठीक है,
और कस्टमर को उसका डेटा इम्पोर्टेंट है, इसीलिए उसमें प्लेस नहीं किया अभी तक।
डेटा इंपॉर्टेंट है
हम्म।
तो डेटा इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या हो सकता है? अगर वो स्टोरेज आईसी से ही चला गया होगा फिर डेटा कैसे मिलेगा? या तो उसकी स्टोरेज आईसी को निकालो, बॉक्स में लगाकर चेक करो, लेकिन मे भी आपको फ्लैशिंग तो करनी होगी। आपको देखो इसमें सॉफ्टवेयर का केस है या नहीं है, ये कैसे पता चलेगा? आप फोन की टाइमिंग लगाओ, फोन को ऑन करो और उसकी टाइमिंग लगाओ, और सेम टाइमिंग पे जाके रिस्टार्ट कर रहा है ना बार बार, तो समझ लो सॉफ्टवेयर का फॉल्ट है।
हम्म। फोन में से सर। हम्म। अच्छा सर, उसमें से कुछ डेटा तो उसने ले लिया है, कुछ ही बचा। 2 दिन तक तो फोन चला था जो सर्विस निकालने के बाद।
तो कस्टमर को बोलो कि इसमें करना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर तो करना पड़ेगा ना।
वो तो मैंने बोल दिया है अभी ज्यादातर उसका डेटा तो अभी, क्योंकि 3-4 मैंने चेक चालू करके दे दिया था, तो ज्यादा तो डेटा आ गया, अभी कुछ ही बचा है। तो उसने मैंने बोला उसको निकालना पड़ेगा ईएमसी पर, उसका माइक्रोन का ईएमसी है सर।
माइक्रोन का तो ये निकलते निकलते गायब हो जाएगा।
हम इसीलिए वो तो उसको निकाला नहीं था ना, मैं उसको तो चेंज ही करना पड़ेगा ना उसका ईएमसी मीडिया टेक का उसका सीपीयू।
हाँ, वो तो डिटेक्ट भी नहीं होगा यूएफआई में।
हम्म
ठीक है, तो आप उसको एक ही सीन, एक ही चीज बोलो कि देखो फ्लैशिंग तो करनी पड़ेगी।
हम्म हम्म
ठीक है, हाँ, अदरवाइज फ्लैशिंग तो करनी ही पड़ेगी, उनको बोलो इस चीज को।
हम्म।
सर कौन से डे में जाएं, किसमें पड़ा है वीडियो?
अच्छा, और एक वन।
15 अप्रैल में जाओ, 12 अप्रैल में जाओ, किसी में चले जाओ, 12 जुलाई में।
हेलो, कल की Class अपलोड हो गई है?
बोलो बोलो।
कल की Class अपलोड हो गई है?
हाँ, कल वाली
हाँ, कल मेरे से मिस हो गई।
नहीं, कल Class नहीं हुई, कल Class नहीं हुई थी।
नहीं, नहीं होती, अच्छा।
नहीं, कल Class हुई थी बट एक ऐसी छोटी मोटी Class थी, वो अपलोड नहीं की जाती।
लिंक आया हुआ था। अच्छा, और एक मेरे पास वन प्लस का फोन आया हुआ है, वन प्लस 9।
हाँ बोलो,
वो लोगो दिखा के बंद हो जा रहा है।
क्या दिखा के बंद हो जा रहा है?
लोगो दिखा के बंद हो जा रहा है, जब पावर की प्रेस करते हैं तो लोगो दिखा जाता है और चालू phone leave लेकर।
Single CPU dual decker, dual decker reball करो।
अच्छा।
ठीक है, और बताओ जल्दी, थोड़ा फास्ट फास्ट पूछ लो। बोलो नूरू जी।
हेलो
हाँ जी,
सर, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। दिख नहीं रहे हो आप, कहाँ पर हो?
सर सर पोको X3 है, इसमें माइक वर्क नहीं कर रहा सर। मिडल पत्ता, चार्जिंग पत्ता दोनों बदल दिया।
माइक वर्क नहीं कर रहा
नहीं सर।
तो बदलने से आपने क्या, बदलने से क्या साबित करना चाहते हो?
मुझे लगा सर हो सकता है इसमें इशू हो, क्योंकि पत्ता वगैरह किसी ने रिपेयर वगैरह कर रखा था।
आपने ट्रैक को क्या चेक किया, किस ट्रैक को चेक किया आपने, चेकिंग क्या की?
सर फिलहाल में तो GR आ रहे हैं सर, दोनों पे आ रहे हैं, पर Voltage कभी बनते हैं और कभी नहीं बनते, और जिस टाइम पे बनते हैं उस टाइम पे माइक काम कर जाता है।
देखो,
मतलब इससे पहले मैंने इसका सब बोर्ड बदला था, अभी परसों बदला था मैंने सर, तो काम कर गया था। अगले दिन फिर वो लेके आ गया कि का माइक काम नहीं कर रहा।
अच्छा
तो सर आज मैंने फिर बदला, एक घंटा चला वो फिर बंद हो गया।
देखो,
और जब सर मदरबोर्ड जब मैंने पीछे की साइड खोल के देखा तो इसके डुअल टैकर पे काम हुआ पड़ा है।
अगर काम हुआ है तो पहला काम तो हमारा किसी भी फॉल्ट को बनाने, मैं कहता हूँ अगर आपका एक छोटा सा भी फॉल्ट है ना, चार्जिंग का ही ले लो, कुछ भी ले लो, कोई भी फॉल्ट अगर बनाते हो तो सबसे पहले आप ये देखा करो आई डायग्नोस करके कि उसमें काम किस जगह पर।
जी।
और मोस्टली केसेस में प्रॉब्लम वहीं से निकलती है। देखो, अगर आपका माइक कई बार चलता है, और दूसरी चीज आपकी आईसी से और माइक के पैड तक की कनेक्टिविटी, जहां पर माइक कनेक्ट होता है, अगर वो कनेक्टिविटी ठीक है और माइक वायर्स पे कभी कभी Voltage आता है या 2.8 Voltage आप चेक करोगे, उसका Voltage चेक कर सकते हो रिकॉर्डिंग लगाकर, ठीक है।
जी।
अगर आपको ये Voltage मिल रहा है और कहीं मिल के जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है, तो सीपीयू से ही फंडा है फिर आपका।
Okay sir. जी।
हाँ, और इस कंडीशन में कोडेक भी रेस्पॉन्सिबल होती है, लेकिन आप जब बता रहे हो कि इसके डुअल डेकर पे काम है तो फिर वहां पर ही काम करो पहले,
Okay sir, thank you.
अगर पैड टू पैड कनेक्टिविटी ठीक है तो।
ओके सर, मैं चेक कर लेता हूँ।
हाँ, और कोई बताओ अपना प्रॉब्लम।
हेलो।
बोलो बोलो।
अरे सर, ये एक रियलमी का फोन आया हुआ है मेरे पास, इसमें ये दिक्कत है, मतलब ऑन करते हैं थोड़ी देर रियलमी लिख के आता है, ठीक है, 5G phone है।
हम्म।
और उसके बाद में ये थोड़ी देर रियलमी लिख के आया और उसके बाद रहा, रुका रहा रियलमी पे, फिर उसके बाद में फोन रिस्टार्ट हो जाएगा। फिर रिस्टार्ट होते ही रिकवरी मोड ऑटोमेटिक आ जाता है। यहाँ शो नहीं करता है, जब रिकवरी मोड ऑटोमेटिक आ जाता है भाई।
आपने क्या किया?
हमने भी सर अभी किया नहीं है कुछ, क्या करें हमें समझ में नहीं आ रहा।
करने का तो बहुत इजी इजी चीज है, पहले खुद से दिमाग लगा लो।
सर सॉफ्टवेयर का इशू लगता है हमें।
भाई सही बात है, पहला तो काम यही बनता है ना, पहला सॉफ्टवेयर का बनता है।
हाँ।
सॉफ्टवेयर से नहीं हुआ फिर इसकी स्टोरेज आईसी को निकालोगे और बॉक्स में लगाओगे, अगर हेल्थ का इशू निकला तो प्रोग्रामिंग करोगे।
अच्छा अच्छा।
अभी इसमें वही चीज करो जो पहले खुद से सोचो, अब ये सारे के सारी चीजें। बोलो, और कोई बोलो अपना प्रॉब्लम।
Hello sir.
हाँ बताओ।
मेरे पास सैमसंग का ये 14 5G phone आया हुआ था, लेट कंडीशन में।
5G बोलो। हम्म।
तो उसमें मैंने इसी पे।
वॉइस ब्रेक हो रही है आपकी,
हाँ।
आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है, वॉइस ब्रेक हो रही है। और कोई बोलो अपना प्रॉब्लम। चलो।
हेलो सर, अभी।
हाँ बोलो। नहीं आ रही है बात, ब्रेक हो रही है, आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है।
Hello sir.
हाँ अभी आई, फिर ब्रेक हो गई।
अभी भी कोई।
वॉइस ब्रेक हो रही है, आप मुझे वो अपने ग्रुप में मैसेज करो, सपोर्ट ग्रुप में, ठीक है।
Okay sir.
हाँ चलो कोई नहीं, आज की I hope सभी लोगों की जितनी भी प्रॉब्लम्स थी सारी सॉल्व आउट हो गई हैं। मिलते हैं आपसे सेम डे अगले दिन और जानते हैं फिर आपका क्या हाल है। जितने लोगों ने अपने अपनी प्रॉब्लम्स को पूछा है वो अपने अपनी प्रॉब्लम्स को एक बार शेयर करें। जितनों ने डन कर लिया, नहीं हुआ तो भी शेयर करें।